होली हो या कोई भी त्यौहार हो, घर में तो गेस्ट आते ही हैं। अगर गेस्ट को आप चाय के साथ ये लच्छेदार कुरकुरी स्नैक्स आप सर्व करेंगे तो बहुत ही तारीफ़ करेंगे और ज़रूर पूछेंगे कि ये आपने कहाँ से लाया या आपने कैसे बनाया। तो चलिए इस मज़ेदार और बहुत ही सुपर टेस्टी रेसिपी को शुरू करते हैं बनाना। स्वागत करती हूँ बुलबुल किचन में। तो इसके लिए मैंने लिया है दो कप मैदा। आप चाहें तो एक कप मैदा, एक कप आटा ले सकते हैं। एक चम्मच अजवाइन जिसे हाथों में रब करके डाल देना है, इस तरह से क्रश करके। एक चम्मच के करीब मंगरेला डाल देते हैं, जिसे कलौंजी भी बोलते हैं, और नमक डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक ज़्यादा ना डालें, इसमें अच्छा नहीं लगता है। अब इसमें डालते हैं चार चम्मच ये रिफाइंड डाल रही हूँ, आप चाहे तो घी का यूज़ कर सकते हैं। अब इसे इस तरह से हाथों से बहुत ही अच्छे से मिलाना होता है। देखिए ये इस तरह से जब आटा में गांठ पकड़ने लगे या गुठलियाँ बनने लगे तो इसका मतलब है कि आपका मोयन बहुत अच्छे से पड़ चुका है। अब इसे हल्के गुनगुने पानी से इस तरह से एक आटा तैयार कर लेना है। सख्त आटा तैयार करना है, गीला नहीं करना है। ये देखिए इसे ढक के रख देते हैं पंद्रह मिनट के लिए। तो पंद्रह मिनट हो चुका है, ये आटा हमारा जो है बहुत ही अच्छे से सेट हो चुका है। थोड़ा सा हाथों से इसे मिला देते हैं। तो अब इसमें से क्या करेंगे, मैं छः गोली बना के रख रही हूँ, आप अपने हिसाब से ले लीजिए। मेरे इतने आटे में छः गोली बन रहे हैं। तो ये देखिए छः गोली बन के रेडी हो चुके हैं। चकला पे बना रही हूँ, आप चाहे तो ऐसे ही किचन के काउंटर टॉप पे बना सकते हैं। जैसे निमकी का हम लोग रोटी बड़ा सा रोटी बेलते हैं ना, बस उसी तरह से इसका भी बड़ा सा रोटी बेलना है। ध्यान रहे ज़्यादा पतला नहीं करना है और ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। ये देखिए मैं इस तरह से, अगर आपसे बेलन इस पर नहीं चल रहा है तो आप थोड़ा सा ड्राई आटा इस पर छिड़क के इसे बेल सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से इसको बेल लेना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो ये ये जो है मैंने थोड़ा सा लंबा करके बेला हुआ है। ये देखिए ये हो चुका है रेडी। तो इसको हटा देते हैं और दूसरा लोई लेके बड़ा सा फिर से एक रोटी बना लेते हैं। तो बस इस तरह से, अगर आपसे इस पे बेलन नहीं चल रहा तो ये देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके ड्राई मैदा छिड़क दीजिए और ये बहुत ही आराम से इस पर फिर बेलन चलने लगेगा। तो देखिए बहुत ही अच्छे से चल रहा है ना। तो बस आप अपने हिसाब से आपको जितना बड़ा साइज़ लेना है ले लीजिए। तो ये देखिए इस तरह से इसको बेल लेना है। तो बस ये हो चुका। अब क्या करेंगे, एक कटोरी में एक चम्मच मैदा लेंगे और एक चम्मच घी लेंगे, दोनों को आपस में मिला के एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो ये पेस्ट हमें क्या करना है, इस बड़ा सा रोटी पे अप्लाई करना है, इस नमकीन पे। तो आप चाहे तो चम्मच हटा दीजिए, हाथों से इस तरह से इसको फैला दीजिए, हाथ से ज़्यादा अच्छा फैलता है। बस इसमें क्या करेंगे, इस तरह से लेके अच्छे से फैलाना है, ध्यान रहे ज़्यादा मोटा लेयर नहीं देना है। तो जब इस तरह से फैला देंगे पूरी तरह बढ़िया से पेस्ट को, इसे साटा भी बोलते हैं इस पेस्ट को।
तो ये देखिए, ये मैंने बहुत ही अच्छे से फैला दिया। अब क्या करूँगी, इस तरह से जो भी एक्स्ट्रा है उसको हाथों से निकाल लेना है। ये देखिए, इस तरह से निकाल लेना है, क्योंकि इसमें मोटा लेयर रहने से फिर आपका जो है ये मठरी अच्छा नहीं बनेगा। तो ये सारे हो चुके हैं, मैंने निकाल दिए, बहुत ही पतला लेयर था उस पर। अब इसमें क्या करूँगी, दूसरी वाली जो मैंने नमकीन का रोटी बेल के रखा हुआ है वो डाल देते हैं। उस पर भी सेम प्रोसेस से इस तरह से लेयर लगा देना है। इस तरह से हाथों से बढ़िया से फैला देना है। देखिए तो बहुत ही इजीली हो जाता है और ये बहुत ही खास्ता नमकीन बन के आता है। एक बार ज़रूर ट्राई करिए। बस जो भी एक्स्ट्रा है उसे निकाल दिया। अब क्या करना है, इसे इस तरह से एक कॉर्नर से पकड़ के जैसे हम लोग रोटी रोल बनाते हैं ना, बस उसी तरह से इसको घुमाते जाना है। थोड़ा सा सख्त हाथों से घुमाना है क्योंकि इसमें एयर नहीं जाना चाहिए। तो ये देखिए, इस तरह से रोटी रोल टाइप मैंने इसे लंबा सा कर लिया है। बस इस तरह से कर लेना है। देखिए बहुत ही आराम से हो गया ना। तो ये मठरी बनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता और बहुत ही झटपट बन के रेडी हो जाता है और खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो अब क्या करेंगे, तो एक इंच जितना साइज़ ले लेके इसको टुकड़ा कर देंगे। पेरे जितना बड़ा साइज़ जो होता है ना, बस उसी हिसाब से इसको कट करते जाएंगे। ये देखिए बहुत ही आराम से हो रहा है ना। बस इसे इस तरह से निकाल लेना है। बहुत ही इजीली हो जाता है। अगर आप इस छुरी में थोड़ा सा तेल लगा दे तो बहुत ही आराम से कट जाएगा। तो ये देखिए छोटा छोटा पेरे जितने बड़ा है ना। अब इसे क्या करेंगे, हथेलियों से इस तरह से चपटा कर देंगे और इस पे बेलन चला के थोड़ा सा बड़ा कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से बन जाएगा। जैसे ही तेल में जाएगा बहुत ही अच्छे से ये खिल के आएगा। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा हथेली से इसे चपटा करना है और बेलन चला देना है। बहुत ही इजीली हो जा रहा है ना, कोई झंझट नहीं होता है और बहुत ही झटपट ये बन के रेडी हो जाता है। तो ये देखिए अब इसे सारे को मैं बना लेती हूँ। आप चाहें तो सिर्फ हथेलियों से इसे चपटा करके भी बना सकते हैं, बेलन नहीं भी चलाएंगे तो ये बहुत अच्छा बनेगा। ये देखिए इस तरह से चपटा कर देना है और ये रेडी हो गया। तो बस कोई झंझट नहीं है, मैंने सारे रेडी कर लिए हैं और गैस ऑन है मेरा, तेल भी गर्म हो चुका है, चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए तेल हल्का सा गर्म है, ज़्यादा गर्म नहीं है। ध्यान रहे ज़्यादा गर्म तेल में नहीं डालना है। तो ये देखिए तेल मेरा बिल्कुल भी ज़्यादा गर्म नहीं है ना, बहुत ही हल्का गुनगुना गर्म है। और गैस को जो मैंने है मीडियम लो फ्लेम पे रखा हुआ है। तो बस जैसे ही ये ऑयल गर्म होते जाएगा, ये मठरी जो है आपका फूलते जाएगा और बहुत ही मज़ेदार लेयर इसका निकलते जाएगा। तो ये देखिए है ना, बहुत ही आसान और बहुत ही झटपट बन जाने वाला ये नमकीन, और देखने में तो लाजवाब लगता ही है। तो ये देखिए कलर इसका बहुत ही अच्छे से गोल्डन हो रहा है।
इस मठरी को ज़्यादा लाल मत कीजिएगा, इसे हल्के गोल्डन ब्राउन होने तक ही रखिएगा। तो ये देखिए, ये हो चुका है, इसे निकाल लेते हैं। बहुत ही मज़ेदार बन के आया है ना। तो अब इसे टिश्यू पेपर पे निकाल लेते हैं। तो ये देखिए, बाकी जो बचे हुए मठरी है उसे भी तल लेते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से डाल देंगे। जैसे ही तेल में पड़ेगा कि इसका जो लेयर है वो खुलना शुरू हो जाता है और बहुत ही ये क्रिस्पी बन के आता है। तो बस इसे ध्यान रहे, इसे हाई पे नहीं डीप फ्राई करना है, इसे मीडियम लो फ्लेम पे ही करना है। और ये देखिए कलर बहुत ही अच्छा आया है, इसे भी निकाल लेते हैं। तो ये देखिए ये मठरी बन के हमारा तैयार हो चुका है। अब इसे जैसे ही ये ठंडा हो जाता है, ये आप जार में भर के रखिए, बहुत दिनों तक आराम से रहेगा। तो ये मज़ेदार लच्छेदार मठरी जो है आप चाय के साथ लीजिए, गेस्ट को सर्व कीजिए, ये बहुत ही लाजवाब लगने वाला है। तो ये रेसिपी कैसा लगा ज़रूर बताइए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और इसी तरह मेरे चैनल पे बने रहिए। Thank you for watching.